Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. So आज के वीडियो में हम स्टडी करने वाले हैं iupac naming for alkene compound. So alkene क्या होता है? Carbon carbon containing double bond. तो जब भी आपको Alkene का iupac naming करना हो तो आपको कुछ बातें याद रखनी पड़ेंगी। जैसे यहाँ पर देखिए, नंबर ऑफ कार्बन के लिए वर्ड रूट क्या होता है। तो अगर नंबर ऑफ कार्बन वन है तो वन कार्बन के लिए हम वर्ड रूट लगाते हैं मेथ, टू कार्बन के लिए हम वर्ड रूट लगाते हैं ईथ, वैसे ही थ्री के लिए हो जाएगा prop, four but, five pent, six hex, seven hept, eight oct, nine non and ten carbon के लिए वर्ड रूट होता है डेक। ठीक है, तो सबसे पहली चीज़ यही है कि नंबर ऑफ कार्बन के लिए वर्ड रूट क्या लगाएंगे। ठीक है, ये आपको पता होना चाहिए। Then next हम यहाँ पर एग्जाम्पल ले लेते हैं। So first example C H three C H double bond C H two. So यहाँ पर हमने पहला एग्जाम्पल लिया है। सो यहाँ पर देखिए, जब भी iupac naming करना हो Alkene कंपाउंड का तो आपको सबसे पहला रूल याद रखना है कि आपको कार्बन कार्बन के लॉन्गेस्ट चेन सिलेक्ट करनी है। ठीक है, कार्बन कार्बन के उसी लॉन्गेस्ट चेन को सिलेक्ट करनी है जिसमें डबल बॉन्ड भी प्रेजेंट हो। तो यहाँ पर देखिए वन टू थ्री, ये थ्री कार्बन की चेन है और इस चेन में एक डबल बॉन्ड प्रेजेंट है, तो यही होगी कार्बन की लॉन्गेस्ट चेन। तो इसको हम सिलेक्ट कर लेंगे। Then इसका सेकेंड रूल होगा नंबरिंग। हम नंबरिंग किस साइड से करेंगे? तो हम नंबरिंग उस साइड से करेंगे जिस साइड से डबल बॉन्ड पास में पड़े। तो यहाँ से डबल बॉन्ड पास में पड़ रहा है तो हम इस साइड से नंबरिंग करेंगे, राइट हैंड साइड से। This is first carbon, this is second carbon and this is third carbon. तो पहले हमने सबसे पहले क्या की, कार्बन की लॉन्गेस्ट चेन सिलेक्ट की जिसमें डबल बॉन्ड भी आता है। उसके बाद हमने नंबरिंग की, नंबरिंग वहां से करना जहां से डबल बॉन्ड पास पड़े। Then next अभी यहाँ पर देखिए नेमिंग कर लेते हैं। तो यहाँ पर टोटल कार्बन कितने लॉन्गेस्ट चेन में, थ्री कार्बन है। सो थ्री कार्बन के लिए वर्ड रूट क्या होगा, यहाँ पर देखिए थ्री कार्बन के लिए वर्ड रूट होगा प्रॉप। सो यहाँ पर सबसे पहले हम लिखेंगे प्रॉप। उसके बाद यहाँ पर देखिए फर्स्ट कार्बन पर प्रेजेंट है डबल बॉन्ड, तो यहाँ पर हम पोजीशन मेंशन करेंगे वन। और डबल बॉन्ड के लिए सफिक्स क्या लगाते हैं हम, डबल बॉन्ड के लिए सफिक्स हम लगाते हैं ईन, ये आपको याद रखना है। सो यहाँ पर आ जाएगा ईन। ठीक है, यहाँ पर हमने फर्स्ट पोजीशन मेंशन किया। अगर आपको ये पहला पोजीशन मेंशन नहीं करना है तो आप इस तरीके से लिख सकते हो और prop ene. First position mention करना जरूरी नहीं होता, अगर आपको मेंशन करना है तो इस तरीके से लिखिए प्रॉप वन इन। अगर मेंशन नहीं करना है तो डायरेक्ट आप लिख सकते हो prop ene. Alright, now see the second example. So सबसे पहले कार्बन की लॉन्गेस्ट चेन सिलेक्ट करनी है, तो यही है कार्बन की लॉन्गेस्ट चेन। सो इसे हम सिलेक्ट कर लेंगे।
उसके बाद नंबरिंग, नंबरिंग कहाँ से करेंगे, जहाँ से डबल बॉन्ड पास में पड़े। अगर हम नंबरिंग, अ, लेफ्ट हैंड साइड से करते हैं सो वन टू, सेकेंड कार्बन पर डबल बॉन्ड प्रेजेंट है। अगर हम नंबरिंग राइट हैंड साइड से करते हैं so this is first carbon, this is second carbon, तो राइट हैंड साइड से भी नंबरिंग करने पर डबल बॉन्ड को सेकंड पोजीशन मिल रहा है। तो दोनों साइड से नंबरिंग करने पर डबल बॉन्ड की पोजीशन सेम आ रही है, ठीक है। इस कंडीशन में आप नंबरिंग किसी भी साइड से कर सकते हो। तो मैं यहाँ से नंबरिंग कर लेती हूँ, this is first carbon, second, third and this is fourth carbon. Then next अब हम करेंगे नेमिंग। तो यहाँ पर देखिए इस लॉन्गेस्ट चेन में टोटल कितने कार्बन है, फोर कार्बन है। तो फोर कार्बन के लिए वर्ड रूट क्या होता है, ब्यूट। तो यहाँ पर हम लिखेंगे but. Then next second carbon पर प्रेजेंट है डबल बॉन्ड, तो पोजीशन मेंशन करेंगे टू। Then double bond के लिए सफिक्स क्या लगाते हैं, इन। तो यहाँ पर हम लिखेंगे इन। सो कंपाउंड का नेम क्या हुआ, but two ene. Now see the third example. So यहाँ पर देखिए, यहाँ पर कार्बन की लॉन्गेस्ट चेन कौन सी होगी। सो अगर हम इस चेन को काउंट करते हैं तो कितने कार्बन की चेन है ये, वन टू थ्री, ये थ्री कार्बन की चेन जिसमें डबल बॉन्ड भी आ रहा है। अगर हम ये वाला चेन देखें, ये वाली कार्बन की चेन, सो वन टू थ्री, ये भी थ्री कार्बन की चेन है, बट यहाँ पर कहीं पर भी डबल बॉन्ड नहीं आ रहा है, ठीक है। वेयर एस अगर हम इस वाले चेन की बात करें सो वन टू थ्री, ये भी थ्री कार्बन की चेन है और इस कार्बन की चेन में डबल बॉन्ड प्रेजेंट है। मतलब यहाँ पर ये वाली जो चेन हो गई, ठीक है, ये भी थ्री कार्बन की चेन है, इसमें डबल बॉन्ड आ रहा है, ये भी थ्री कार्बन की चेन है, इसमें डबल बॉन्ड आ रहा है, ठीक है। तो इन दोनों में से या तो ये वाली चेन या तो ये वाली चेन, इन दोनों में से आप कोई भी एक, अ, चेन सिलेक्ट कर सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पर मैं ये वाली चेन सिलेक्ट करती हूँ कार्बन की। Then next अभी यहाँ पर देखिए, यहाँ पर हमने कार्बन की लॉन्गेस्ट चेन सिलेक्ट कर ली जिसमें डबल बॉन्ड प्रेजेंट है। तो लॉन्गेस्ट चेन के बाहर यहाँ पर ये जो ग्रुप दिख रहा है, ठीक है, लॉन्गेस्ट चेन के बाहर जो भी यहाँ वहाँ ग्रुप दिखता है वो होता है सब्सटीट्यूएंट, ठीक है। तो ये है सब्सटीट्यूएंट, इसका नेम क्या है, सी एच थ्री को हम बोलते हैं मिथाइल। क्या बोलते हैं, मिथाइल। वैसे ही अगर सी टू एच फाइव आ गया तो इसे हम बोलते हैं इथाइल। ये सब्सटीट्यूएंट होते हैं। सो then next अभी हम करेंगे नंबरिंग। तो हमें नंबरिंग वहाँ से करनी है जहाँ से डबल बॉन्ड पास में पड़े, तो यहाँ से डबल बॉन्ड पास में पड़ेगा। सो वन टू थ्री। सो यहाँ पर देखिए इस कंपाउंड में सब्सटीट्यूएंट भी प्रेजेंट है। तो जब भी कंपाउंड में सब्सटीट्यूएंट दिख जाए तो सबसे पहले हम नेमिंग करते वक्त सब्सटीट्यूएंट को मेंशन करेंगे। तो सेकेंड कार्बन पर प्रेजेंट है सब्सटीट्यूएंट, तो यहाँ पर सबसे पहले हम पोजीशन लिखेंगे टू। कौन सा सब्सटीट्यूएंट प्रेजेंट है सेकेंड कार्बन पर, this is methyl group, तो यहाँ पर हम लिखेंगे methyl. Then next longest chain में कितने कार्बन है, थ्री कार्बन है, सो वर्ड रूट क्या आ जाएगा, प्रॉप। Then double bond की पोजीशन क्या है, फर्स्ट कार्बन पर प्रेजेंट है डबल बॉन्ड, तो यहाँ पर हम पोजीशन मेंशन करेंगे वन और डबल बॉन्ड के लिए सफिक्स क्या लिखेंगे, इन। Then next फोर्थ एग्जाम्पल ले लेते हैं हम, C H two double bond C H C H C H two C H three and here C H three. Alright, तो यहाँ पर कार्बन की लॉन्गेस्ट चेन कौन सी होगी? तो यहाँ पर देखिए अगर हम इस चेन की बात करें तो इस चेन में डबल बॉन्ड प्रेजेंट है और कितने कार्बन की चेन है, वन टू थ्री फोर फाइव, ये है फाइव कार्बन की चेन जिसमें डबल बॉन्ड प्रेजेंट है। ठीक है, यहाँ पर मैं लिख देती हूँ, ये फाइव कार्बन की चेन जिसमें डबल बॉन्ड प्रेजेंट है। अगर हम ये वाली चेन की बात करें वन टू थ्री फोर, तो ये फोर कार्बन की चेन है जिसमें डबल बॉन्ड प्रेजेंट है, तो ये तो छोटी चेन हो गई। ठीक है, ये वाली फाइव कार्बन की चेन जिसमें डबल बॉन्ड प्रेजेंट है तो ये बड़ी चेन दिख रही है। अगर हम इस वाली चेन की बात करें वन टू थ्री फोर, ये फोर कार्बन की चेन है बट यहाँ पर कहीं पर भी डबल बॉन्ड प्रेजेंट नहीं है, तो इसको तो हम कंसिडर कर ही नहीं सकते। ठीक है, तो यहाँ पर ये वाली जो चेन है फाइव कार्बन की चेन, यही है कार्बन की longest chain. Alright, then next numbering कहाँ से करेंगे, जहाँ से डबल बॉन्ड पास में पड़ेगा, तो यहाँ से डबल बॉन्ड पास में पड़ेगा। So this is first carbon, second, third, fourth and this is fifth carbon. So third carbon पर प्रेजेंट है substituent that is methyl group, तो यहाँ पर लिखेंगे हम थ्री। ओके, देन नेक्स्ट ये कौन सा सब्स्टिट्यूएंट है, इसका नेम क्या है, मिथाइल, तो यहाँ पर हम लिखेंगे मिथाइल। लॉन्गेस्ट चेन में कितने कार्बन है, फाइव कार्बन है, तो फाइव कार्बन के लिए वर्ड रूट क्या होता है, वर्ड रूट होता है फाइव कार्बन के लिए पेंट, तो यहाँ पर हम लिखेंगे pent. Then next first carbon पर प्रेजेंट है डबल बॉन्ड, तो पोजीशन मेंशन करेंगे वन, डबल बॉन्ड के लिए सफिक्स आता है ईन। ऑलराइट, सो कंपाउंड का नेम क्या हुआ, three methyl pent one ene, या फिर आप लिख सकते हो three methyl pentene. Now see the fifth example. So यहाँ पर देखिए ये है कार्बन की लॉन्गेस्ट चेन। देन नेक्स्ट यहाँ पर देखिए, यहाँ पर two times double bond present है, तो आप नंबरिंग कहाँ से करोगे? ठीक है, तो हमें नंबरिंग कहाँ से करनी है, जिस डबल बॉन्ड को लोवेस्ट नंबर मिलेगा, मतलब जो डबल बॉन्ड पास में पड़ रहा है हम नंबरिंग वहीं से करेंगे। तो अगर हम यहाँ से नंबरिंग करते हैं तो ये वाले डबल बॉन्ड को फर्स्ट पोजीशन मिलेगा, फर्स्ट कार्बन पर प्रेजेंट होगा ये वाला डबल बॉन्ड। अगर आप नंबरिंग यहाँ से करते हो तो ये वाले डबल बॉन्ड को भी फर्स्ट पोजीशन मिलेगा, मतलब दोनों तरफ से नंबरिंग करने पर ये दोनों डबल बॉन्ड जो है उनको सेम पोजीशन मिल रहा है, फर्स्ट पोजीशन। तो इस कंडीशन में आप नंबरिंग किसी भी साइड से कर सकते हो क्योंकि दोनों डबल बॉन्ड को फर्स्ट पोजीशन ही मिल रहा है। तो मैं नंबरिंग यहाँ से कर लेती हूँ लेफ्ट हैंड साइड से। So this is first carbon, this is second carbon, this is third carbon and this is fourth carbon. So यहाँ पर लॉन्गेस्ट चेन में टोटल फोर कार्बन है, सो वर्ड रूट आ जाएगा ब्यूट। देन नेक्स्ट यहाँ पर सबसे इंपॉर्टेंट बात आपको ध्यान में रखनी है कि जब भी कंपाउंड में two times double bond present हो या three times double bond present हो तब वर्ड रूट के आगे आपको लगाना है ए, तो यहाँ पर आ जाएगा ए। ओके, ये हो गया buta. Then next double bond की पोजीशन मेंशन करेंगे, फर्स्ट कार्बन पर डबल बॉन्ड प्रेजेंट है और थर्ड कार्बन पर डबल बॉन्ड प्रेजेंट है, तो यहाँ पर पोजीशन मेंशन करेंगे one comma three, two times double bond है इसलिए हम यहाँ पर लिखेंगे डाई और डबल बॉन्ड के लिए सफिक्स क्या आ जाएगा ene. Now see the next example. So यहाँ पर ये है कार्बन की लॉन्गेस्ट चेन, और इस कंपाउंड में भी two times double bond present है। तो आप नंबरिंग कहाँ से करोगे? जो डबल बॉन्ड पास में पड़ रहा है हम नंबरिंग वहीं से करेंगे। तो यहाँ पर देखिए, सबसे पहले इस डबल बॉन्ड को देखिए, यहाँ से नंबरिंग करेंगे तो ये वाला डबल बॉन्ड फर्स्ट कार्बन पर प्रेजेंट है, ठीक है, इसको फर्स्ट पोजीशन मिल रहा है। अगर आप यहाँ से नंबरिंग करते हो तो ये वाला जो डबल बॉन्ड है, ठीक है, इसको सेकेंड पोजीशन मिलेगा। ये हो जाएगा फर्स्ट कार्बन, ये हो जाएगा सेकेंड कार्बन। तो कौन सा डबल बॉन्ड पास में पड़ रहा है? ये वाला जो डबल बॉन्ड है ये पास में पड़ रहा है, ठीक है, इसको लोवेस्ट नंबर मिल रहा है, ये फर्स्ट कार्बन पर ही प्रेजेंट है। अगर यहाँ से नंबरिंग करोगे तो ये वाला डबल बॉन्ड को सेकंड पोजीशन मिल रहा है, ठीक है। तो लोवेस्ट नंबर किससे मिल रहा है, कौन से डबल बॉन्ड को मिल रहा है? ये वाले डबल बॉन्ड को, ये पास में पड़ रहा है, इसलिए हम नंबरिंग ये साइड से करेंगे। One two three four five six, तो सिक्स कार्बन है, सो यहाँ पर आ जाएगा वर्ड रूट हेक्स। अभी यहाँ पर दो बार डबल बॉन्ड प्रेजेंट है, इसलिए वर्ड रूट के आगे हम लगाएंगे ए, तो ये हो गया हेक्सा। पोजीशन मेंशन करेंगे one four, one comma four diene.